दोस्तो जैसे ही 12th का result declare होता है तो 12th का result declare होते ही बहुत सारे लाको students अलग-अलग courses में admissions लेने के लिए चल पड़ते हैं अब depend करता है कि उनका सपना क्या है, depend करता है बनना क्या चाते है, depend करता है किस course में वो admission लेना चाते है कोई medicines line में जाना चाता है, कोई engineer बनना चाता है, कोई teacher बनना चाता है, बहुत तरह के fields आपके पास available है यहाँ पर एक field हमारे सामने आता है कि आप engineer बनना चाते हो, आपको B.Tech करना है या B.E. करना है बहुत सारे student जिनके घर की माली हालत ठीक नहीं, मतलब financially वो लोग weak हैं और वो लोग category में नहीं आते हैं CST की और उन्हें scholarship नहीं मिलेगी तो भी उनके पास options होते हैं कि वो अपनी fees को माफ करा सके तो भी options होते हैं सस्ती universities उन लोगों को मिल जाए कि जितनी भी आपकी fees है, fees पूरी wave off कर दी जाए, सिर्फ आपसे होस्टल और mess के charges ले जाए ये बिल्कुल possible है, B.TEC की fees कितनी होती है, कितनी fees आपको देनी होगी semester mode दोगे, yearly mode दोगे, या कितनी exactly fees दोगे, university में admission ले या college में ले उसके बारे मैं discuss करेंगे, B.TEC के काफी हद तक, आपके doubts को मैं clear कर दूँगा, अपने इस वीडियो के माद्य हम से जादा कुछ जानने के लिए, B.TEC की fees के बारे में दोस्तों, बने रही है मारे इस वीडियो के साथ पहले तो आप 12th pass करोगे, जैसे आपने 12th pass की, किसी भी recognize board से आपने pass की, 12th pass होने के बाद में आपके minimum 50% marks होने चाहिए, 50 से जादा हो, बहुत अच्छी बात है, scholarship लेना चाहते हो, तो कई बार percentage को देखते हुए scholarship ली जाती है, तो आपको scholarship वहाँ से मिल जाएगी, बहुत सारे students ऐसे हैं, जिनके percentage अच्छी नहीं है, फिर भी वह scholarship चाहते हैं, तो दोस्तों आपके पास भी option बहुत सारे हैं, बहुत सारे ऐसी private universities होती हैं, जिनें अपनी seats को complete करना होता है, तो कि उस university में बहुत तरह की problems चल रही होती हैं, या फिर यह मान लेजिए, कि students कम ह हैं उनके पास, तो वो क्या करते हैं, ऐसे में, आपकी fees को 50% rebate कर देंगे, या ये भी हो सकता है, कि आपकी fees को पूरा माफ कर दें, वेवाफ कर दें, और बोलें आपको hostel और मैस की fees आप दे दो, तो ऐसी university का आपको search करना पड़ेगा, बहुत सारे universities ऐसे admission लेती हैं, आपक प्राइवेट युनिवरसिटी से अगर आप admission लेना चाते हो, बीटेक में, दोस्तों सबसे पहले आप ये समझेए, कि जब कोई भी university बीटेक करवाती है, एक मानिता मिलती है, AICTE की, AICTE उनी universities को मिलता है, जो भी AICTE में अप्लाई करते हैं, और वो engineering courses कराना चाते हैं, engineering diploma क चाते हैं, BTEK करना चाते हैं, MTEK करना चाते हैं, जितने भी universities है, universities को AICTE की मानिता की जरूरत नहीं है, ये आप RTA लगा सकते हो, AICTE को भी और पूछ सकते हो, बर जितने भी colleges चलते हैं, colleges को AICTE की मानिता लेनी ही होगी, वरना वो BTEK, diploma या फिर MTEK नहीं करा सकते हैं, दो UGC ने जितने भी courses की मानिता दी, उसमें जब gadget अपना पेश करते हैं ये लोग, तो लिखते हैं, कि हम सभी तरह के certificate, diploma, UGPG courses, मतलब की undergraduate programs और postgraduate programs भी कराना चाते हैं, तो UGPG की मानिता भी मिलती है, PhD की मिलती है, तो यहाँ पर AICTE का कोई मुद्दा आता नहीं है, तो ऐस AICTE फिर भी आप देख लें तो दोस्तों, आपके काम की चीज़ है, आपको AICTE देखना चाहिए, जो private universities है, यहाँ पर जो fees आप से charge करेंगे, यह लोग, with hostel, एक लाग से लेकर, दो लाग के बीच में fees हो सकती है, as per the university, पर मेरा मानना है, कि डेर लाग पर एयर में बहुत अ AICTE फिर ना होगा, maximum 60,000, 70,000 पर, तो यहाँ भी एक से सवालाख में आपका admission हो जाएगा, पर मैं आपको यही बोलूँगा, कि सबसे पहले कोशिश करें, government universities में आपका admission हो जाए, government university तरह रुक करें, admission आपका नहीं होता है, तो आप private university तरह भी आ सकते हैं, यहाँ भी admission लेन दोस्तों, education आपको मिलना और quality education आपको मिलना यह आपका अधिकार है, आप जब तक educated नहीं होते हैं, जब तक आप अपनी बात को सामने रख नहीं पाते हैं, सिर्फ qualified होने से कुछ नहीं होगा, दोस्तों, educated आपको बनना पढ़ेगा, सिर्फ डिगरिया लेने से कुछ नहीं universities पूरी fees माफ कर देंगे सिर्फ hostel की fees देनी होगी आदे fees माफ हो सकती है इसका criteria आपकी percentage हो सकता है SCST कोटे में आप आते हैं ये भी हो सकता है बहुत सारी universities seed भरना चाती है ये भी हो सकता है तो depend करता है किस university के तरफ जाते हैं और कैसे आप admission लेते हैं इसमें भी university आपके साथ कोई objection create करेगी नहीं दोस्तों अमीद करता हूँ के बीटक के बारे में जो मैंने आपको बताया जो fees के बारे में बताया आपको समझ आया होगा अच्छा लगाओ आज का वीडियो हमारे चैनल को अभी subscribe करें साथ में लगा बेला कि जरूर दबा दे ताकि इसी तरह की educational वीडियो आप तक बोच सके सबसे पहले बहुत बहुत शुक्र दोसे नहीं बाद हमारे इस वीडियो के साथ बने रने के लिए